नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज उनचास वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका सवाल इस प्रकार है, अभी ये व्यापार करते हैं और अभी कुछ दिनों से तकलीफ में है, व्यापारिक दृष्टिकोण से इनकी ज़िंदगी अच्छी नहीं चल रही है, ये इनका एक क्वेश्चन था। दूसरा, क्या आगे भी ऐसी ही स्थिति बनी रहेगी या फिर कुछ सुधार आएगा? तो निश्चिंत रहें, आपके इस विषय पे आपको उत्तर मिलेगा। मैं कोशिश करूंगा आपको इस विषय पे पूर्णतः जानकारी दूं और ऐसे क्या अच्छे खराब योग बन रहे हैं उस विषय पर तो पूरा बारीकी के साथ आपको आंसर करूंगा। तो पहले चीज़ तो ये कि ये हथेली, ऐसी हथेली को देख के ये कहना एकदम ही अनुचित नहीं है कि ऐसे व्यक्ति करोड़ों के मालिक बनते, करोड़ों रुपए कमाते हैं, क्योंकि ये हथेली करोड़ों वाली तो है ही। अब ये चीज़ें क्यों बताई गई हमारे द्वारा और आगे इनको कितना बेनिफिट आएगा वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को पूरा देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो आपके लिए। इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने का मौका, और कुछ ऐसे भी व्यक्ति होंगे जो इस वीडियो को देख रहे होंगे जो काफ़ी निराश हो गए होंगे अपने जीवन से, जिनका व्यापारिक दृष्टिकोण से स्थिति अच्छी नहीं चल रही होगी या व्यापार सही नहीं चल रहा होगा, उनके लिए भी ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि कुछ ऐसे योग बनते हैं आपके हथेली पर जो ये चीज़ें कहलवाती हैं या कही जाती हैं जिसके द्वारा कि आप भी कुछ आगे बहुत बड़ा कार्य कर सकते हैं। तो चलिए मैं दिखाता हूं आपको एक एक करके। तो सर्वप्रथम देखिए कि मैंने ये कहा क्यों कि ये बहुत यूनिक हथेली है, क्योंकि इनके सारे ग्रहों में आपकी शुक्र ओवर डेवलप्ड, मंगल भी काफ़ी प्रधान, बृहस्पति ने मुझे काफ़ी खुश कर दिया, मज़ा आ गया, सैटर्न भी काफ़ी अच्छा और शनि बुध भी काफ़ी स्ट्रांग, अपर ग्रहों ने काफ़ी अच्छी स्पेस ली हुई है। तीसरा चीज़ आपकी मंगल भी प्रधानतम अवस्था में मुझे दिख रही है और चंद्रमा तो बेहतरीन है। तो क्या कोई ग्रह आपको खराब दिखा? नहीं दिखा। ऐसे कुछ हाथ वाले मेरे पास आते हैं ना, और मैं उनको बताता हूँ कि देखिए आपकी आगे ज़िंदगी बहुत अच्छी है, आप मेहनत करने से पीछे मत हटो, आप बहुत मेहनत करो, सही कार्य करो, क्योंकि कहीं ना कहीं सही कार्य भी करना ज़रूरी होता है। अब आप गलत का सहारा लोगे, पाप का सहारा लोगे तो वो तो गलत है। सही कार्य करके आगे बढ़िए। उसके योग भी आते हैं कि कौन गलत कार्य करता है, कौन सही कार्य करता है, वो चीज़ें भी कहीं ना कहीं आपकी हथेली से पता चल जाती है। तो वो चीज़ें भी अभी मैं देखता ही हूँ और लोगों को बताता भी हूँ कि अगर आप गलत करते हैं तो मत करिए, आप अपने लिए ही खराबी कर रहे हैं, दूसरे का क्या लीजिएगा। ये चीज़ें इसलिए बताना ज़रूरी है क्योंकि आजकल के कुछ यूथ ना बहुत गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं मैं यही कोशिश करता हूँ कि हमारे द्वारा अगर कुछ आपको जानकारी मिल जाए या हमारे कुछ शब्दों से आपका जीवन बदल जाए तो मैं हमेशा तैयार हूँ उस शब्द को बोलने के लिए।
तो पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरी इनकी बृहस्पति की प्रधानता, ये बृहस्पति आपको ब्रॉड माइंडेड बनाती है काफ़ी ज़्यादा, और अपने व्यापार का बहुत ही अच्छे तरीके से आप विस्तार कर पाते हैं। और गलत तो आपके डिक्शनरी में है ही नहीं, गलत वर्ड तो आपको पता भी नहीं है कि गलत क्या होता है। ये लोग एकदम ईमानदारी से कार्य करना चाहते हैं और पसंद भी करते हैं। इस चीज़ की भी पुष्टि इनकी हथेली करा रही है। दूसरी अगर मैं एक चीज़ आपको बताऊं तो सारे ग्रहों में स्ट्रेंथ है, स्क्वायर स्पाम है, मध्य में इसकी सफलता मिलनी थी, और राजयोग कारक अवस्था है। अब राजयोग कारक मैं हर एक वीडियो में ही बोलता हूँ, मैं ये भी बोलता हूँ कि अगर आपकी हथेली पर राजयोग नहीं रहेगा, चाहे वो एक रहे या एक सौ रहे, तो आपके जीवन में वैसा कोई स्मूथनेस नहीं रहेगा। ऐसा कभी देखा ही नहीं गया है कि एक भी राजयोग प्रेजेंट ना हो। होता है, राजयोग भी प्रेजेंट होता है हथेली पर, तभी तो आप सर्वाइव करते हो, जीतते हो। अब मैं उसको कैटेगरी में आ, मैंने उसको डिवाइड किया है समझने के लिए। किसी के ऊपर दस परसेंट फल आ रहा है तो वो साधारण कार्य करेगा, जैसे आप लोग देखते हैं। किसी में बीस परसेंट आ रहा है तो वो थोड़ा उससे बड़ा करेगा, किसी में तीस परसेंट आ रहा है वो थोड़ा उससे और बड़ा करेगा। अब थोड़ा सा इसको और समझाता हूँ मैं। किसी में दस परसेंट आ रहे हैं तो वो एक हज़ार कमाएगा, किसी में बीस परसेंट वो दस हज़ार, मतलब ऐसे करके स्थितियाँ बढ़ते रहेंगी। कोई करोड़ों रुपए भी कमाते हैं। तो इस हथेली पर राज्यों का सेवेंटी परसेंट फल आ रहा है। इन लोग का जीवन ऐसे ही बहुत सुकूनमय है। और देखिए आपको टेंशन कब होता है, अगर मान लीजिए आप अपने जीवन के 25 वर्ष से लेकर 45 वर्ष के बीच में बहुत पैसा कमा लिया आपने, अब आपको उसका स्वाद लग गया, आपका तीन चार साल ख़राब हो गया या एक साल या पाँच साल, आपको लगेगा कि मेरा जीवन ही ख़त्म हो गया। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बोलता हूँ कि आपने ही पैसा कमाया था ना, और आगे भी आप ही कमाओगे। फेज़ होता है जीवन का, कुछ फेज़ ख़राब होता है तो उसको समझना पड़ता है। ज़िंदगी है, हर एक तरह की स्थितियाँ दिखाई जाती हैं ज़िंदगी में, तो उसको आपको देखना पड़ता है और समझना पड़ता है और हिम्मत रखना पड़ता है। ये चीज़ इसलिए मैं बता रहा हूँ कि अभी इनकी जो राहु लाइन का पीरियड था ना, वो इनको थोड़ा परेशान किया होगा। इसलिए मेरे द्वारा ये चीज़ें बताई जा रही हैं कि आप पैनिक ना हो, परेशानी में ना रहें। आगे आपके जीवन में बहुत बड़ी तरक्की भी है, उसको भी मैं दिखाऊंगा। थोड़ा मैं इनके प्रश्न का उत्तर करता हूँ। तो इनका जो प्रश्न था और मैंने जो बताया कि आगे क्यों फ़ायदा होगा, क्या रीज़न है उसका, वो भी सुनिए। अगर मैं देखूँ इनकी हथेली को तो स्ट्रॉन्ग एक राहु लाइन का कट था इस पीरियड में। इस पीरियड का अगर मैं एज दर्शाऊँ तो 48 ईयर्स के अराउंड का ये पीरियड है और ये 50, तो तकरीबन ये 48 से 50 के बीच में आपकी स्थितियाँ थोड़ी ठीक नहीं रहेंगी। इसकी भी मैं एक देख रहा हूँ आपकी हथेली के माध्यम से। दूसरा, उसके बाद से ना हल्की सी प्रोग्रेस लाइन यहाँ भी है और एक बहुत बड़ी प्रोग्रेस लाइन है। ये प्रोग्रेस लाइन तो आपको मैं बोल रहा हूँ ना, बहुत बेहतरीन फ़ायदा देने वाला है, बहुत बेहतरीन। और ये उसके बाद प्रोग्रेस लाइन रुकी नहीं, कंटिन्यू बेसिस पे आगे बढ़ी है। देखो आप खुद देखो, खुद समझो। तो ये वाली प्रोग्रेस लाइन का अगर एज में देखो तो 58 ईयर्स के राउंड है, 58 टू 59 ईयर्स के राउंड इस समय आपको प्रगति होगी। मूल प्रगति तो आपकी 53 ईयर्स में स्टार्ट हो जाएगी, 52 ईयर्स के राउंड।
और ये जो प्रगति होगी ना आपकी 58 टू 60 के बीच में, ये बहुत बड़ी होगी। और उसके बाद कंटिन्यू आपकी प्रोग्रेस लाइन बनी हुई है, तो सोचने की आवश्यकता है ही नहीं। बहुत बड़े बड़े कार्य करेंगे आप अपने जीवन पर। और इसकी पुष्टि ना आपकी सूर्य रेखा भी करा रही है, जो कि यहाँ पर से देखो तो इनके 55 ईयर्स के बाद एक फिशनुमा आकृति का निर्माण हो रहा है। तो इस केस में पैसे तो कमाना लाजमी है और आप पैसे कमाएंगे भी, इसमें भी किसी प्रकार का संदेह नहीं है। और ये आपकी प्रोग्रेस लाइन, दूसरी कंटिन्यू बनने वाली प्रोग्रेस रेखा। और सबसे पहला चीज़ कि आपके सारे ग्रहों का आपको अच्छा फल मिल रहा है और आपकी जो फेट लाइन है वो भी सुई की तरह पतले होकर एकदम लास्ट तक जा रही है। तो मतलब श्योरिटी वाली ही बात है। फिर भी कोई चीज़ हंड्रेड परसेंट नहीं होता, आप एनर्जी से कार्य करते रहिए, एकदम इंडिकेशन आ रहे हैं कि आप आगे बढ़ोगे और बहुत बड़ा कार्य करोगे, हिम्मत हारने की ज़रूरत नहीं है। तो पहला और आखिरी सवाल इनका यही था और इनका मैंने उत्तर किया। दूसरा, मैं इनके अभी हथेली के हर एक पहलू पर विचार करूंगा, बताऊंगा चीज़ों को अच्छे तरीके से। तो सर्वप्रथम मैं अब इनके पूरा पाम के एनालिसिस की तरफ चलूँगा, तो इनका दूसरा पिक लाना चाहूँगा। मैंने ग्रहों के स्ट्रेंथ के विषय में बताया, स्क्वायरस पाम में मध्यम एज का सफलता मिलती है। अब चलते हैं इनके थंब की तरफ, और गुलाबी तो इनका है ही, तो पैसे को तो अट्रैक्ट करती ही करती है, तो पैसे तो आप ज़रूर कमाओगे। एक दो साल, तीन साल, चार साल से अपने जीवन को आप जज मत कर लीजिए, आपकी डेस्टिनी बहुत अच्छी है। ये चीज़ें मुझे आपकी हथेली दिखा रही हैं। इनकी देखो तो स्ट्रांग थंब, तो व्यक्तित्व का परिचय करा रही हैं। डिज़ायर्स की तो बहुत बेहतरीन लाइन है। सबसे पहले नज़र यही गया, इनके अंदर कार्य करने वालों की क्षमता, स्ट्रेंथ, इनके अंदर कार्य करने वालों की संख्या बहुत अच्छी रहती है, बहुत ज़्यादा रहती है, क्योंकि डिज़ायर्स की भी लाइन है। पहले तो ये लोग अपने जीवन को सेट किए होंगे, फिर ये बहुत बड़ा कार्य करने के लिए प्रेरित होते हैं और करते भी हैं। दूसरा व्यक्तित्व तो बहुत शानदार है, लचीले नेचर के हैं आप, लचीले नेचर होना भी चाहिए। एक बिजनेस पर्सनैलिटी को लचीला नेचर होना बहुत ज़रूरी है। कभी घटा कभी फ़ायदा, ये चलते रहता है जीवन पर। फिर देखिए इनके हथेली पर इच्छा शक्ति, तर्क शक्ति दोनों ही बेहतरीन अमाउंट में यवाकृति है, लेकिन दो लाइनें मुख्यतः। तो इस केस में व्यक्ति को सपोर्ट तो चलो जब इनको ज़रूरत पड़ेगा तो मिल ही जाएगा, लेकिन ये जो भी अपने लाइफ पर है अपने दम पर है, ये चीज़ें भी ये लाइन बता रही है। फिर देखिए इनके हथेली पर समझदारी के लिए बहुत स्ट्रांग है, तो समझदारी में किसी प्रकार की कोई भी कमी नहीं है, इसका तो कोई संदेह है ही नहीं एक परसेंट भी। दूसरा देखो तो इनकी लाइंस, तो ये लाइंस, खड़ी लाइंस आपकी अच्छाई की सूचक है, काफ़ी अच्छे हो आप दिल से, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है, लोगों के प्रति अच्छी भावना है आपके दिल में। और बृहस्पति का फिंगर और सन का फिंगर, सन का फिंगर मूलतः बड़ा है तो हिम्मती है, और बृहस्पति का फिंगर इधर टेंड किया हुआ है, तो कहीं ना कहीं धार्मिक आस्था रहेगी। और सैटर्न का फिंगर काफ़ी स्ट्रांग है तो मेहनती हो नो डाउट। बुध फिंगर हल्का छोटा है, तो खराब समय में निर्णय से थोड़ा बचिए, निर्णय लेने से थोड़ा बचिए। फिलहाल आपका फिफ्टी ईयर्स तक तो कोई इन्वेस्टमेंट करने का मैं आपको सजेशन नहीं दूंगा, इसमें आपको थोड़ी परेशानी आ सकती है। उसके बाद का आप करिए, आपके लिए उचित रहेगा। कुछ एक आध साल आपका बचा हुआ ही है, उसको आप अगर समय से इसको संभाल लीजिएगा तो फिर दिक्कत नहीं आएगा। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना कि आपके ख़राब समय में ही कुछ ऐसे निर्णय ले लिए जाते हैं, जिसके रिगार्डिंग आपको साइड इफेक्ट झेलना पड़ता है। वो बहुत कॉमन चीज़ है, इसलिए मैं आपको इस चीज़ का जानकारी दे रहा हूँ। फिलहाल तो निर्णय लेने की आवश्यकता नहीं है, क्यों रिस्क लेना। दूसरा देखो तो इनकी बृहस्पति, इनकी बृहस्पति काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। तो इस केस में क्या होता है कि व्यक्ति काफ़ी ब्रॉड माइंडेड होता है और बृहस्पति भगवान की असीम कृपा रहती है और आपको जीवन भर कोई दिक्कत नहीं होता। दिक्कत, अगर मैं ये चीज़ बोलता हूँ कि आपको दिक्कत नहीं होगा तो वो नहीं होगा। अब आपको मैं ये भी बोलता हूँ कि आप अगर चार लाख रुपए कमा रहे होगे मंथ का, अगर आप एक लाख रुपए पे आ जाओगे तो वो आपकी मानसिक दिक्कत है। आपकी बेसिक्स नीड्स की पूर्ति आपकी पचास हज़ार रुपये में ही हो रही है तो वो दिक्कतें नहीं है। ये बृहस्पति आपको ब्रॉड माइंडेड, खराब समय में सपोर्ट मिलना, लोगों का साथ मिलना, और सबसे बड़ी बात है आपकी माइंड की पावर और आपकी स्ट्रेंथ बहुत ज़बरदस्त होती है और आपको उच्च स्तरीय वैल्यू मान सम्मान बृहस्पति दिलाता है। तो इसमें तो कोई संदेह ही नहीं है कि आपकी बृहस्पति बहुत ज़्यादा प्रबल है। उसके बाद देखिए तो इनकी बृहस्पति पे कुछ इंडिकेशंस, नीड नहीं था देखने का बट फिर भी बने तो मैं देखूंगा क्यों नहीं। तो ये नीड इसलिए नहीं था क्योंकि ये इनफ स्ट्रांग है बृहस्पति, पारिवारिक दृष्टिकोण से, सामाजिक दृष्टिकोण से, दाम्पत्य जी, जीवन के सुख के दृष्टिकोण से, अच्छे पिता, अच्छे पति, अच्छे इंसान, इज्जतदार पर्सन, ये बृहस्पति आपको सारे गुण दे रही है। उसके बाद स्क्वायर है तो ये अथॉरिटी पोस्ट छत्तीस वर्ष तक तो मूलतः करवा, मूलतः करवा ही देता है। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर आप जॉब में रहेंगे तभी आपको अथॉरिटी पोस्ट की प्राप्ति होगी, ये कोई ज़रूरी नहीं है। ज़रूरी ये है कि आपका जीवन उस टाइप का कंफर्ट में आ जाएगा। फिर देखिए इनके तले पर यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी मेहनती और मेहनत का फल मिल भी जाएगा, लेकिन वेट गेन कर सकते हैं आप, उस पर थोड़ा सा आपको परहेज करने की आवश्यकता है। थोड़ा मैं इस, इस पिक को और क्लियर करता हूँ ताकि आपको स्थितियाँ अच्छे समझ में आ जाए। स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन सैटर्न पर स्ट्रॉन्ग आपकी फेट लाइन बन के आगे चली है। यहाँ भी देखो स्ट्रॉन्ग फेट लाइन दो दो तीन तीन बनी हुई है, तो जीवन के लास्ट पीरियड में तो फ़ायदा मिलना ही है, ये तो कंफर्म वाली ही बात है, इसमें तो कोई संदेह मैं नहीं देख रहा हूँ। और यहाँ पर से लाइन ऑफ एजुकेशन भी ज़बरदस्त बनी हुई है, तो समझदारी में भी किसी प्रकार की कमी नहीं है। अच्छे समझदार हो, अच्छे सेंसेबल पर्सन हैं आप, चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं। और सूर्य पर्वत पर, सूर्य पर्वत पर आपकी फर्स्टनुमा आकृति का निर्माण हो रहा है, तो ये आपको पैसा देखता ही देता है, कंफर्म वाली बात है। और एक स्ट्रांग सूर्य रेखा, तो इस केस में क्या होता है, व्यक्ति बहुत ज़्यादा इज्जत भी कमाता है, धन भी कमाता है और जीवन में बहुत बड़ा कार्य भी करता है, आगे भी बढ़ता है। और स्ट्रांग सूर्य रेखा आपकी प्रतिष्ठा इज्जत को दर्शा रही है, वो तो आपको मिलनी ही है। आपको चाहिए भी कि लोग आपको मान सम्मान करें, आपके द्वारा ऐसा कोई कार्य हो कि लोग आपको उसके रिगार्डिंग मान सम्मान करें। तो स्ट्रांग सूर्य रेखा। उसके बाद देखो तो सूर्य की पर्वत, ये भी काफ़ी स्ट्रांग है। और बुध पे खड़ी लाइन, ये तो होनी ही चाहिए, एक बिजनेस पर्सन है आप, तो ये रेखाएं ना रहे तो फिर मज़ा क्या है। ये रेखा तो बहुत ज़रूरी है, ये आपको इनफ तेज़ बनाती है चीज़ों को समझने के लिए, करने के लिए। स्ट्रांग आपकी एक ट्रायंगल नुमा आकृति, तो ये प्रॉपर्टी और साथ साथ पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी में इंटरेस्ट को भी जगा रहा है, तो ये काफ़ी अच्छी आपकी इंटरेस्ट दिख रही है।
फिर मैं इनका भी दूसरा पिक दिखाना चाहूँगा। तो ये स्ट्रांग बुद्ध रेखा और बुद्ध की पोर्शन देखो, सूर्य बुद्ध कितनी स्ट्रांग है। नेम फेम चाहिए, बुद्धि भी ज़बरदस्त है। तो एकदम आप सामर्थ्य है कि आपको कहाँ इन्वेस्ट करना है, क्या करना है, कैसे कमाना है, कैसे आपने कमाया। बस अपने बुद्धि विवेक के दम पे कमाया और सही कार्य करके कमाया। दूसरा देखें तो इनकी मंगल, दोनों ही मंगल अच्छी हैं, तो इसकी इसमें एनर्जी तो काफ़ी अच्छी रहती है। अब आपको कोई भी कार्य करने के लिए ना एनर्जी की आवश्यकता बहुत ज़रूरी है। अगर आप सक्सेसफुल पर्सन बनना चाहते हैं, प्रॉपर्टी का सुख, रियल एस्टेट का सुख, अरबों रुपए का मालिक, तो कहीं ना कहीं मंगल की प्रधानता होनी अति आवश्यक है, नहीं तो इन सब सुख से आप वंचित रह जाएंगे। और मंगल आपकी प्रतिरोधक क्षमता, रोगों से लड़ने की क्षमता को भी दर्शाता है। आपके पास बहुत पैसे हैं लेकिन आपका स्वास्थ्य ही ठीक नहीं है, तो क्या उस पैसे का यूटिलाइजमेंट होगा आपके पास, ये बताइए। आपको कहीं ना कहीं एक मिसिंग अवस्था रहेगी कि मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं है, मैं क्या करूँगा, पैसे तो नहीं खाओगे ना आप। तो कहीं ना कहीं इंसान अपने पेट के लिए ही कार्य करता है और मंगल की प्रधानता आपके मेटाबॉलिज्म रेट को दर्शाती है। अपने जीवन का अच्छे तरीके से सुख भोग आप कर पाएंगे। फिर देखिए इनकी चंद्रमा, स्ट्रांग चंद्रमा, इंसान तो बहुत ही अच्छे हैं आप, नो डाउट। और यात्रा के लाइंस भी बने हुए, फॉरेन की यात्राओं के भी योग बन रहे हैं, ये कुछ लाइंस आपको मैं दिखा रहा हूँ। और चंद्रमा प्रधान है तो ऐसे लोग बिजनेस करें तो पैसा तो आता ही आता है, पानी की तरह पैसे का बरसात होता है। और चंद्रमा प्रधान व्यक्ति के जीवन में एक बहुत बड़ा चीज़ कॉमन है कि ये लोग अच्छे बहुत होते हैं, इन लोग के दिल में कोई किसी प्रकार की गलत भावना नहीं रहती है। और अगर आपके दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं है और आप उस पद को जिम्मेदारी लेने के लायक हो, तभी आपको ईश्वर पैसा देंगे, नहीं तो चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात है। आप खुद बोलते हैं कि जो पाप करता है वो आगे बढ़ता है, ये आप बोलते हैं, लेकिन फिर वो वहाँ ही वही जाता है जहाँ से वो आया है और उससे नीचे ही जाता है। समय अच्छा है, चार दिन की चांदनी हो गई, आप जीवन में आगे बढ़ गए। अब आपका समय खराब है तो आप जीवन में उतना ही पीछे चले जाएंगे। और जो इंसान अच्छे होते हैं ना, अपना कार्य अच्छे से ईमानदारी से करना पसंद करते हैं, उनके जीवन में वो स्थितियां नहीं होती। आप खराब समय में आपके साथ ईश्वर की कृपा रहती है। तो अच्छा कार्य करें और जीवन में आगे बढ़ें। और इनकी चंद्रमा काफ़ी प्रधान है, तो ये प्रधान चंद्रमा आपको काफ़ी अच्छा इंसान बना रही है। और पानी से जुड़ा हुआ व्यापार, चंद्रमा से रिगार्डिंग जैसे आपका मेडिकेशंस का कार्य, विदेशी धरती से धन लाभ, एक्सपोर्ट इंपोर्ट, इन चीज़ों में आपको बेनिफिट दर्शा रही है। केतु मौन पे कुछ लाइंस दो को बने हुए हैं, तो ये लाइंस बेसिकली आपकी यात्राएं दर्शानी है। फुटबॉल जैसा शुक्र है, ऐसे भी हर एक किस्म का लग्जरी का सुख मिलना है। अच्छे बच्चे, वाइफ का काफ़ी अच्छा साथ, सपोर्टिंग फैमिली, और ये लोग परिवार के लिए करने वाले होते हैं, मरने वाले होते हैं। इनके लिए फर्स्ट प्राथमिकता इनका परिवार ही रहता है। और शुक्र की प्रधानता आपको हर एक तरह के सुख को देती है। पचास वर्ष का हाथ देख लो, साठ वर्ष का देख लो, पैंसठ का देख लो, शुक्र काफ़ी आप अच्छा रहता है। इस केस में उनके जीवन में कोई विशेषतम तकलीफें आते हुए नजर नहीं आती हैं, हर एक तरह का सुख मिलता है उनको।
मंगल रेखा प्रबल है तो इस केस में व्यक्ति को एनर्जी अच्छी रहेगी और भगवान से एक आशीर्वाद मिला है आपको और हिम्मत, पराक्रम, ये मंगल आपकी पराक्रम को दर्शा रही है। प्रॉपर्टी एक से ज़्यादा ही बनाएंगे आप और पराक्रमी इंसान है, कुछ करने के लिए काफ़ी डेडिकेटेड पर्सन है। आपकी जीवन रेखा बहुत ज़बरदस्त है, यहाँ से दीर्घायु सेंस में मैं इसको ले सकता हूँ हंड्रेड परसेंट दीर्घायु सेंस में आ रही है सेवेंटी फाइव ईयर प्लस। और फिर इनकी जीवन रेखा को मैं दिखाऊंगा, फिर पे माइंड रेखा देख लो, स्ट्रॉन्ग माइंड रेखा, हार्ट लाइन, संतुलित दिमाग के इंसान और सैटर्न तक गई हुई हार्ट लाइन। तो पैसा तो चाहिए आपको और पैसा आप कमाते भी हैं, और पैसा आपको क्योंकि आपको पैसा चाहिए होता है और कमाते इसलिए है क्योंकि आपकी फेट लाइन ज़बरदस्त है और ग्रहों में स्ट्रेंथ बहुत बढ़िया है और सूर्य रेखा पे बहुत अच्छे इंडिकेशंस बन रहे हैं जो कि आपको धन धान्य देगा ही देगा, पिछले ज़िंदगी में भी आपको दिया गया होगा और आगे भी आपको दिया जाएगा ईश्वर के द्वारा। अभी मैं इनका दूसरा पिक दिखाता हूँ। तो ये इनका दूसरा पिक है, इस पर कुछ लाइंस क्लियर आए हुए हैं। तो इस फेज़ में तकरीबन आपको तकलीफ़ों का सामना करना पड़ रहा था। ये आपकी 48 ईयर, ये तकरीबन आपकी 45 ईयर्स के राउंड है। तो ये कुछ फेजेस थे आपके जीवन में जो कि तकलीफ को दर्शा रही थी। 50 ईयर्स तक बेसिकली है, उसके बाद से जीवन रेखा एकदम स्मूथ है। 58 ईयर्स में बड़ी प्रगति और कंटिन्यू बेसिस पर बनी ही जा रही है। तो स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन है इसके बाद आपका जीवन बदल जाएगा क्योंकि आपकी फेट लाइन भी काफ़ी संतुलित होकर आगे चली है और सूर्य रेखा पर भी ज़बरदस्त योग बने हुए हैं, तो पैसा तो आना ही है। और स्ट्रॉन्ग सूर्य रेखा डेवलप की हुई तो नेम फेम मिलेगा, अपने कर्मों से लोगों का दिल जीतिएगा और आपकी बुद्धि रेखा भी ज़बरदस्त बनी हुई है। तो मनी ट्रायंगल, ग्रेटर ट्रायंगल बनी हुई है, पैसे तो आए ही होंगे आपके जीवन पर आपके तीस वर्षों के बाद। और बिजनेस के योग भी काफ़ी अच्छे हैं। मूलतः ग्रह इतने बोल्ड है ना, आपके बोल रहे हैं कि मैं हाथ पे हूँ और मैं फल दूंगा, ये आपकी ग्रह चीख चीख के बोल रहे हैं। निश्चिंत रहें, आने वाला समय आपके लिए काफ़ी अच्छा है। बस प्रयास करते रहें और कुछ उपाय मेरे द्वारा दिया जाएगा और ईश्वर की आराधना करते रहें। तो ये था इनके तले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श लेना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।